हाई फ्रेंड्स वेलकम टू मैं चैनल आज मैं अंडा करी की रेसिपी बिल्कुल डिफ्रेंट तरीके से आप सब के साथ शेयर करने वाली हूँ इस अंडा करी में आपको अंडे को उबालने और छीलने का कोई जंजट नहीं है साथ ही मसालों में भी थोड़ा सा ट्विस्ट है लेकिन इसके लिए आपको मेरे वीडियो तक की अंत तक बना रहना होगा तो चलिए फटा फट सुरू करते हैं इसके लिए सबसे पहले मैंने कड़ाई में 4 टेबल स्पून सर्सो का तेल डाला है सर्सो के तेल में अंडा करी बहुत अच्छी लगती है और जब सर्सो का तेल हमारा अच्छे से गरम हो जाएगा तब हम इसमें कुछ साबूत मसाले जैसे की तेजपत्ता, थोड़ी सी दाल चीनी, एक इंच दाल चीनी का टुकड़ा और एक छोटा चमच मैंने जीरा डाला है, साबूत जीरा और जैसे ही जीरा चटकने लगेगा मैंने यहां पर दो बड़े साइज की प्याज इसको कि मैंने बहुत फाइन चॉप कर लिया है वो इसमें डाल लही हूँ, आप चाहें तो इसको ग्रेटर की हल्प से ग्रेट भी कर सकते हैं और अब हमें इस प्याज को इसका कलर चेंज होने तक के लिए भून लेना है मेडियम टू हाई फ्लेम पर मैंने प्याज को यहां पर भून लिया है प्याज का कलर भी अब चेंज हो गया है अब हम इसमें क्या करेंगे कि इसमें हम एक बड़ा चमच लेसुन कूटा हुआ लेसुन जिसे की मैंने इमाम दस्ते में कूट लिया है वो ढाल दे रहे हूँ और साथ ही साथ एक इच अदरक का टुकड़ा मैंने लिया है इसे मैं ग्रेटर की हैँ कर दे रही हूँ आज मैंने जो अंडा करी मैं बना रही हूँ बहुती सिंपल है कोई मिक्सी का यूज नहीं है बहुती आसान तरीके से मैं बना रही हूँ इसलिए मैं इसमें अद्रक को भी मैंने ग्रेट कर दिया है और अब अद्रक और लेसुन को मैं इस प्याज के साथ थोड़ी देड़ तक भून लूँगी एक से डेड़ मिनट इसको लो फ्लेम पर मैंने भूना है और अब हमारा लेसुन और अद्रक भी भून गया है और साथ में प्याज भी हमारा गोल्डन ब्राउन हो गया है इस प्याज के पर हमें इसी स्टेज तक भूनना है अब जो ट्विस्ट है वो ये है कि मैं इसमें एक चमज बेसन डाल रही हूँ बेसन को हमें slow flame पर अच्छे से भून लेना है ताकि बेसन में कच्छा पन ना रहे नहीं तो हमारी जो gravy का टेस्ट है वो बिल्कुल different हो जाएगा अग्षे को हमें ध्यान देना है कि बेसन जादा नहीं डालना है और बहुत अच्छे से इसको in slow flame पर हमें इसको भून लेना है बेसन डालने से इस अंडा करी में जो करी का जो टेस्ट है वो बहुत ही डिफरेंट आएगा और खाने वाले को यो बिल्कुल पता नहीं चल पाएगा कि आपने इसमें बेसन डाला है और ये बहुत कम मसालों में बहुत ही थिक ग्रेवी बनेगी बेसन भून लेने के बाद हम इसमें तीन टमाटर डाल देंगे इसे भी मैंने ग्रेटर से ग्रेट कर लिया था और टमाटर डालते ही मैं इसमें स्वात के अनुसार नमक डाल दूंगी जो कि मैं हमेशा अपने हर सबजी में ग्रेवी वाली सबजी में मैं टमाटर के साथ नमक थोड़ी देर में यह हमारा टमाटर भी भून गया है और बिल्कुल अलग हो गया है टमाटर से और अब टमाटर को भून लेने के बाद हम अपने इसमें कुछ बेसिक से मसाले डालेंगे जैसे कि एक बड़ा चमच मैंने यहां पर धनिया पौडर डाला है एक चोटा चमच मैं यहां पर गरम मसाला और जीरा पौडर दोनों इसमें मिक्स हैं मैं वो डाल रही हूं एक चोटा चमच हल्दी पौडर और एक चोटा चमच मैं इसमें लाल मिर्च पौडर डाल लही हूं लाल मिर्च आप अपने स्वात के अनुसर कमया जादा कर सकते हैं और अब इन मसालों को भी मैं इसमें प्याच के साथ अच्छ से मैं भून लूंगी और मसाले को भूनते समय ये करना है कि अगर मसाले हमारे हमारे कड़ाई में चिपकने लगे या ना भी चिपकिए तब ही भी हमें मसालों में 2-3 चमच पानी डाल कर 3-4 bord भून लेना है इससे क्या होगा कि मसाले हमारे जलेंगे भी नहीं और बहुत अच्छे से भून जाते हैं मसालों में पानी डाल डाल कर भूनने से क्या होता है कि मसालों का जो टेक्स्चर है वो बिल्कुल चेंज हो जाता है और मसालों का वॉल्यूम भी थोड़ा सा जादा दिखने लगता है वो मैं आपको पानी डाल कर भून कर मैं आपको दिखा रही हूँ मसाले भूनने का जो ये ट्रिक है इससे आपकी करी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है तो इसलिए आप एक बार इस तरीके से मसालों को भून कर किसी भी करी में ट्राइ करिए आपको करी की जो करी है वो बहुत ही टेस्टी लगेगी आप देख सकते हैं कि मसालों में कितनी अच्छी शाइन आ गई है मसालों से भी अब और रिलीस हो गया है तो अब हम क्या करेंगे इसमें ग्रेवी के लिए मैं इसमें दो कटोरी पानी डाल दे रही हूँ ग्रेवी आप थोड़ा कम या ज़्यादा अपनी इच्छा अनुसार रख सकते हैं और अब इस पानी को मैंने डाल कर ग्रेवी के लिए कड़ाई को हमें धग देना है तब तक के लिए जब तक कि इसमें एक उबालना आ जाए और अब हमारी ग्रेवी उबलने लगी है अब हम लिट को हटाएंगे और इसमें अंडा डालेंगे यान्डा डालने के लिए हमें करना ये है। कि हम एक कल्शी लेंगे और कल्ची को इस ग्रेवी में हम दुबाते हैं जिसे कि हमारी कल्षी थोड़ी गरम हो जाए। और कल्ची हमारी गरम होने पर एक अंडे को मैंने कटोरी में तोड कर रखा हुआ है, वो अंडा एक एक करके हम इसमें डालेंगे एक अंडा हम इस कल्ची में डाल रहे हैं और ग्रेवी से जो कल्ची का साइड है वो बिल्कुल टच है और अब हम थोड़ी सी ग्रेवी इस कल्ची में भी डाल लेते हैं जैसा कि स्क्रीन पर मैं दिखा रही हूं आपको बिल्कुल और ऐसा ही करना है ऐसा हम इसलिए करते हैं हम टारेक्ट कढ़ाई में इसको नहीं डालें गे नहीं तो क्या होगा कि गामारा पूरी कढ़ाई में बिल्कुल फैल जाएगा Clayton जाने अछिए इसका च्रेप अछ से हम घरम जोहरी करई है इसमें हम इसमें हम अंडे को लेते हैं और अब इसमें कढ़ाई में हम धीरे से डाल देंगे, इसी तरीके से मैं आपको एक और करके दिखाती हूँ, कल्ची को सबसे पहले हम ग्रेवी में डालते हैं, ताकि कल्ची हमारी अच्छे से गरम हो जाए, और अब हम इसमें एक अंडा तोड़ कर डालेंगे, और नीचे का अंदर ही हम इसको धीरे से ग्रेवी में डाल देंगे, यहां पर ध्यान देने वाली बात यह है कि जब भी आप एक अंडे को इसमें ग्रेवी में डालते हैं, तो आपकी जो ग्रेवी है उसमें उबाल आते रहना चाहिए, और जो आपका अंडा है, और अंडा आपका तुर प्रेम को स्लो कर देंगे और इसे लिट से ढग देंगे पांच मिनट तक हम यूहीं इसे पकने देंगे उसके बाद हम इसे खोलते हैं यह देखिए अब हमारी अंडा करी बिल्कुल रेडी हो चुकी है अब हम आपको एक पीस में आपको दिखा लेती हूं कि यह किस तरीके से हुआ है यह देखिए अंडा करी का यह जो है एक एक अंडा इस तरीके से फॉर्म में आपका आएगा और सबसे लास में हम क्या करेंग और गैस की फ्लेम को आफ कर देंगे और इसको 10 से 15 मिनट के लिए ढख देंगे उसके बाद हम इसे गर्मा गरम सर्व करते हैं तो देखा फ्रेंट्स आज की एक करी की रेसिपी कितनी आसान है और डेफिनेटली यह आपको पसंद भी बहुत आने वाली है तो प्लीज अगर आ कर्वार कर्णैं और यह प्लाद आने जड़्यों करते हैं तो भीकी प्लाद को प्लीजों है यह तो रहाँगे चाहला ।